Hello guys and welcome back to the next video of Little Scholars Where future lies in your own abilities Friends आज हम video number 31 बना रहे हैं जो की continuation है video number 30 का हम लोगों ने video number 30 के अंदर SALTS पढ़े थे सारे SALTS के बारे में पढ़ा था किस तरीके से SALTS का pH वहरी करता है ये सारे वीजल्स देख चुए and for your information ये जो वीडियो है हमारी last video है पूरे ACID, BASIS and SALTS सबसे पहली चीज़ तरी दूसरी चीज़ ये के आपको इस वीडियो के description link के अंदर मिलेगा test series का paper number 3 which is completely based on live process पूरा का पूरा ये जो video मिलने वाला है description इस video के अंदर description link के अंदर आपको live process का paper मिलेगा and most probably जो next video होगी life process ठीक है चलिए ये chapter खतम होने वाला है last video बना रहे हम इस chapter की इसके बाद हम लोग जो chapter start करने वाले है possibility है either physics के साथ जाएंगे या आपर biology के साथ let's see कौन सा करते हैं ठीक है चलिए आज की video स्टार्ट करते हैं आज की video के अंदर हम लोग जो topic पढ़ेंगे वो basically salts की preparation है ठीक है कौन-कौन से salts की बहुत सारे salts है सबसे पहला जो हम नमक खाने में डालते हैं ठीक है दूसरा जिससे हम कपड़े दोते हैं washing soda it is a kind of a powder ठीक है third one classic soda ठीक है खाना soda बहुत सारे soda हैं यह सब के सब salts है acids और basis से मिलकर बनते हैं plaster of paris it is a kind of a salt ठीक है बहुत सारे हैं बहुत सारे ठीक है बार हम कुछ limited salts के ही यहाँ पर preparations uses और further उनके बारे में details पढ़ेंगे जो इस वीडियो के अंदर खतम हो जाएं ठीक है चलिए जादा टाइम नहीं waste करते हैं let's start with the सबसे पहली चीज that is common salt एक चीज बदा दू यह सबसे important salt है इसके बिना कोई दूसरा salt नी बन सकता पहली चीज़ ठीक है इसके बिना जतने भी important salts है जो हम पढ़ने वाले हैं यह उन सब का basic material है इसके बिना वो salts बनना possible नहीं है पहली दूसरी चीज अगर खाने के अंदर रमक नहीं हो then it will be tasteless यानि कि यह सबसे important चीज़ है चलिए पढ़ेऊगे कैसे याद कैसे करेंगे पहले बता देता हो सबसे पहले salt का नाम दूसरा चीज common name जो कहा जाता है उसको तीसरी चीज chemical जो नाम है चौथी चीज उसका chemical formula ठीक है पांचवी चीज अगर उसके पास कोई particular characteristics ठीक है वो दिखता कैसा है कोई pH की value अगर कोई given है तो ठीक है छटी चीज सबसे पहले उसकी laboratory preparation या journal preparation and last but not the least uses सरिफ इसी तरीके से हम लोग salt को याद करेंगे ठीक है आपको paper में भी सरिफ और सरिफ इसी तरीके से answers को frame करना कोई जबरदस्ती नहीं करनी है कुछ ज़ादा नहीं लिकना है to the points को answer देना यहाँ से एक question जरूर आएगा salt के इस chapter के अंदर acid basis and salt के अंदर one question is compulsory mandate tree mandate tree इस topic से आता है and it is of 3 to 4 marks जैसे भी होता है ठीक है बट इस topic से आता है चलिए वीडियो स्चार्ट करते है सबसे पहला salt जो लिया है that is common salt sodium chloride दूसरा नाम है घर पे हम लोग इसको नमक बोलते है हिंदी में ठीक है जो common name है वो है नमक तो इसी नमक से सारे salt को जाना जाता है अगर कोई भी बोले नमक कोई भी बोले salt सबसे पहले चीज जो दिमाग में आईगी मन में आईगी तो इसी लिए इसको journal salt भी कहा जाता है सबसे common salt है इसका जो chemical name है that is sodium chloride पहले basic acid है chemical formula जो है इसका NACL थर्ड चीज पढ़ने इसकी characteristics यह white color का powder होता है जिसका pH approximately 7 होता है it means it is a neutral salt तो इसको neutral salt भी कहा जाता है remember के लिए याद रखिएगा अब चलते है इसकी laboratory preparation देखे इसकी 2 preparations है जन्रली हम लोग इसको laboratory में prepare नहीं करते क्योंकि naturally इतनी जादा big quantity में बिना पैसा खर्च किये जादा बिना जादा amount of money expend किये हमको बहुत अच्छे से nature के अंदर available हो जाता है इसकी laboratory preparation इतनी जादा important नहीं मानी चाती है और नहीं करी जाती है preference हम लोग natural preparation को ही देते हैं ठीक है चलिए laboratory preparation है laboratory के अंदर जो sodium chloride है वो prepare किया जाता है एक तो हम लोग जोड़ेंगे sodium hydroxide और दूसरी चीज़ हम लोग जोड़ेंगे hydrochloric acid यानि कि weak acids weak bases लेंगे तो NaOH aqua solution plus HCl का aqua solution दोनों को जोड़ा तो हम लोगों को मिला NaCl which is aqua in nature sodium chloride common salt मिल गया plus water अब क्या करेंगे यह जो common salt मिला है हम लोग जो नमक खाते that is solid in structure बट यह जो है aqua solution है तो अब क्या करा जाएगा जब यह नमक बन जाएगा aqua solution होगा तो इसको दूप में रखा जाएगा evaporate evaporation होता है पानी निकल के चला जाता है end में एक solid mass शोड़ जाता है that solid mass is known as sodium chloride salt which is solid in nature बट इसको generally laboratory preparation से नहीं करा जाता क्योंकि यह nature के अंदर freely available है next पढ़ते हैं हम लोग point number 4 that is natural preparation of common salt common salt जो है वो naturally दो तरीके से prepare किया जाता है सबसे पहली preparation जो की होती है from the sea water sea water में क्या करते हैं हम लोग जो sea water है समुंदर का पानी है वो बहुत नमकीन होता है चीक है बहुत salty water है अगर आप पीओ तो वह ऐसे नमक नमक खा लिया चीक है राइट recently अभी मैं गूंगने गया था Odisha तो वहां हम लोग बीच पे गए ठीक है वहां नहाने पहुँच गए अब लोग बीच पे तो बहुत तेज waves आ रही थी बहुत तेज water currents आ रहे थे ठीक है suddenly एक current आया धे उपर से पूरा पूरा का पूरा पानी अंदर नमक की नमक ठीक है तो बहेंकर बहुत सारा नमक होता है उसके अंदर तो अब क्या करते है उसको हम लोग पानी को छोटे छोटे patches में खटा कर लेते है तोड़ा सा इधर इतने बड़ा patch बना दिया एक room जितना उसमें पानी खटा करके रख दिया ठीक है एक उसके पास में एक और patch बना दिया ठीक है उसमें पानी खटा हो गया वो boundaries बना देते है चारो तरफ मिट्टी के ठीक है कैसे भी boundaries बना देते है अब उसमें पानी खटा है और वो evaporate हो रहा है जैसे जैसे वो पानी evaporate होगा उसमें से water निकल के चला जाएगा पीछे छोड़ देगा हम लोगों को common salt ठीक है बट वो common salt हम लोग directly use नहीं कर सकते just because के उसके अंदर बहुत सारी impurities होती है ठीक है तो अब उसको उसके बाद purify किया जाता है और फिर उसके बाद हमें salt को use कर सकते है ठीक है तो पूरा घांदी जी ने movement किया इस salt के उपर सिर्फ इस salt को सुखाने और उसके बाद उसको खाने के उपर तो यह बहुत important है देखो महां पे भी question आएगा यहां पे भी question आएगा salt का यह वही वाला salt है जिसके बीचे घांदी जी लड़े थे ठीक है एक जगे से दूसरी जगे तक गड़े ते बता नहीं कहां से कहां तक राइट चले next second मिल सकता है अमें इस common salt underground deposits से underground deposits कैसे पानी उपर है shore है जमीन के उपर है वो population होके ठीक है राइट नीचे जाता है धीले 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 जो मिट्टी की जो layers बनी हुई है soil profile है उन में से दीरे दीरे पानी नीचे जाता है और जब वो नीचे जाता है तो बीच में आपने कुछ deposits sold रहता है that deposits are salt ठीक है राइट क्या करते हैं वो basically brown color का होता है ठीक है इसलिए उसको rock salt कहा जाता है उसको निकालते हैं उसके बाद उसका purification करते है purification करने के बाद जो salt मिलता that is common salt ठीक है तो आपको अगर nature के अंदर salt available हो रहा है then it is in impure form crystals की form में होता है rock salt ठीक है brownish ठीक है बहुत common है आपने बहुत जगे देखा होगा ठीक है crystals की form में ठीक है the large crystals of common salt found in the underground deposits are called rock salts it is usually brown due to the presence of impurities ठीक है अब चलिए last इसका जो topic है common salt का that is uses of common salt सब्चे पहली चीज़ मैं बता चुका हूँ खाने के काम में आता है number one चीज बहुत सारे chemicals के industrial preparation में एक basic raw material की form में यूज किया जाता है ठीक है जैसे sodium hydroxide की formation sorry sodium carbonate sodium hydrogen carbonate hydrogen chlorine chlorides इन सबके formation के अंदर जो चीज़ चीज़ आता है that is common salt ठीक है second it is used in the cooking food in cooking food ठीक है it adds a taste to the food also and most important thing is without it without it the axial produced in the stomach does not produce ठीक है तो हमारे समक के अंदर जो axial बन रहा है वो नहीं बनेगा अगर हम लोग खाने के अंदर salt नहीं लेते है common salt नहीं लेते है ठीक है हमारे muscles के movement के लिए common salt का होना body के अंदर जरूरी है plus nervous system के functioning करने के लिए common salt का होना जरूरी है और third thing यह iodine contain करता है तो अगर iodine की कमी अमारी body के अंदर हो जाती है तो हमें goiter होने के chances है thyroid gland properly function नहीं करेगी यहां से यह उठा हुआ हो जाता है ठीक है right this is this is what the improper functioning of the thyroid gland due to the deficiency of iodine in the food ठीक है तो इसी लिए नमक एक बहुँच important चीज है जो हमें regular life में लेनी चाहिए ठीक है ऐसा कहते है I don't know exactly but के अगर कोई baby जो reproduce हुआ है वो अपने life spend के 4-5 साल अगर बिलकुल भी नमक ना ले तो उसका bite जो होगा मतलब अगर वो किसी को दाग से काट दे अगर उसकी बोडी में sodium chloride नहीं है उसकी बोडी में नमक नहीं है तो सोच लीजे कितना important है ये नमक ओके manufacture of soap soap बनाने के काम में भी आता है and to match the ices ठीक है जितने भी foreign countries है even in India also इंडेया लगदा तो roadside पे जो ice आ जाती है जो बरफ जम जाती है तो उसके उपर नमक डाला जाता है जिससे वो उसके melting point को तो वोड़ा सा increase कर देगा जिसकी वज़े से वो जो क्या कहले है जो बरफ ठीक है वो फटाफट से melt down हो जाती है तो to melt down the ice on the roadside we use sodium chloride जिक है रास्ट बहुत जादा important but not the least it is used in the preservation of fickles अर्चार को preserve करने के काम में आता है प्लाट प्लस साथ में मीट और फिश को preserve करने के काम में भी आता है और preserve करने के काम में भी आता है तो इसका मतलब कि देखे अगर हम नीट के ऊपर sodium chloride डाल दें नमक डाल दें तो उसको उसके उपर bacteria का action कुछ देर तक के लिए कम हो जाएगा और वो जाना देर तक preserve रहेगा ठीक है तो फ्रेंज यह वह आप लोगों का common salt अब हम common salt से बनने वाले कुछ और salt की दरफ move करते है अब हम लोग सबसे पहले बढ़ते हैं baking soda बेकिंग soda जो भाने के काम में आता है बहुत सारी और भी चीजों के काम में आता है baking soda तेखे सबसे पहले baking soda का जो chemical name है it is sodium hydrogen carbonate तो तीन चीजों से मिलकर बना हुआ है एक है sodium दूसरा है hydrogen और तीसरा है carbonate ठीक है second thing इसका एक और नाम है sodium bicarbonate ठीक है क्या नाम है इसका sodium bicarbonate जो इसका chemical formula है that is NaHCO3 ठीक है चलिए अब हम चलते हैं इसकी preparation के उपर देखे यह laboratory में prepare किया जाता है with the help of sodium chloride sodium chloride की मदद से ठीक है और भी इसके अंदर कुछ byproducts use किये जाते हैं along with sodium chloride जैसे के ammonia ठीक है second one is carbon dioxide ठीक है तो आप देखे इसकी preparation होगी कैसे laboratory के अंदर हम लोग लेते हैं एक cold and concentrated solution of sodium chloride ठीक है sodium chloride का cold और concentrated solution जिसको brine भी कहा जाता है along with ammonia that is NH3 and carbon dioxide जिसके अंदर हम लोगों को byproducts के अंदर मिलेगा sodium hydrogen carbonate and ammonium chloride ठीक है देखे इसकी जो preparation है वो कुछ यह तरीके जे है sodium chloride लिया cold और concentrated solution cold होना चाहिए यह चीज द्यान रखना ठीक है ammonia लिया that is NH3 plus water plus carbon dioxide ठीक है इससे जो हम लोगों को मिला that is अब सबसे पहले देखो बिला कैसे CO2 और इसके साथ जुड़ीया एक और O ठीक है तो यह क्या बन गया CO3 पहली चीज दूसरी चीज अब जो आई वो दूसरी चीज यह थी के यहां से मिला हमें N A ठीक है राइट अब बचा सरिफ एक H तो हमने क्या करा इसका एक H यहां से यूज कर लिया और एक बचा हुआ H हम लोगों ने किसको दे दिया ammonia को दे दिया ठीक है तो यह बन गया NH4 एक जो H यहां से गया और एक C L तो यह बना ammonium chloride NH4 C L और दूसरा बन गया हम लोगों का NaHCO3 देखो यह ammonium chloride की भी preparation होगे ammonium chloride हमने बढ़ाता एक salt है तो यह ammonium chloride की भी preparation होगे along with हम लोगों को साथ में क्या मिल रहा है sodium hydrogen carbonate तो यहां पर हम लोगों ने जो baking soda है उसकी preparation के अंदर दो चीजों के preparation देखी पहरी चीज जो sodium hydrogen carbonate था और दूसरी चीज that is ammonium chloride अब हम लोग पढ़ते है इसके बाद properties of baking soda baking soda देखे जो baking soda है वो बहुत सारी चीजों में यूज होता है और इसके जो सबसे अच्छे uses है ना वो हमारी मम्मी दादी नानी यही बता सकते यह regular life के अंदर इतनी सारी जगे baking soda use करते हैं they don't know about the reactions remind us थे उन्हें नहीं पता actually क्या perform हो रहा है उन्हें नहीं पता that it is sodium hydrogen carbonate इसको बोलते हैं ठीके ना आप बोलोगे कि मम्मी इसमें sodium hydrogen carbonate डाल दो बोलींगे पागल हो गया ठीके तो क्या है कि उनको पता है कि हो क्या रहा है ठीके ना उनको बहुत अच्छा से बता उनको बोलो inside that particular container ठीके उस particular vessel के अंदर क्या form of reactions हो रही है she don't know but she knows क्या output क्या होगा ठीके तो वो बहुत अच्छे से जानते हैं कि baking soda जो है उसके कितने ज़्यादा users हो सकते हैं और कितना important है वो cooking purposes है ठीके चलिए अब हम इसकी कुछ properties देखते हैं पहले then we move on to the users property number one ये white crystals होते हैं बहुत छोटे छोटे से ऐसे इतने इतने से धाने होते हैं they are sparingly soluble in water पानी के अंतर बहुत जल्दी से बुल जाते हैं ठीके न अच्छा ट्रपटर करके right second one is it is mild slow non corrosive base ठीके corrosion परफॉर्म नहीं करता it is non corrosive base and its solution is in water और अगर इसका solution हम पानी में डालेंगे sodium hydrogen carbonate का it is mildly alkaline ठीके mildly basic in nature बहुत slow है right बहुत तोड़ा तोड़ा धीरे धीरे actions परफॉर्म करता है सबसे important चीज़ जो इसकी action with heat है यानि कि जब हम sodium hydrogen carbonate को heat के साथ use करेंगे मतलब के मैंने किसी भी कुकर के अंदर कुछ भी डाला भाना और उसके अंदर मैंने sodium hydrogen carbonate डाला है ठीके right oven vessels में किसी में भी और जैसे मैंने उसको heat supply करी सबसे पहले जो sodium hydrogen carbonate है वो breakdown होगा और उसमें से hydrogen निकलके जाना स्टार्ट होगा ठीके right तो na2 co3 सबसे पहली चीज sodium carbonate मिलेगा ठीके which is also known as soda ash क्या कहलाता है ये enhydrous soda ash जो की अपने साथ water के molecules contain नहीं करता और याद रखना इस reaction को और इस reaction को अभी ये एक और substance बनाएंगे हम लोग washing soda उसके अंदर ये और ये reactions आज़र टेस आएंगे ठीके this is hydrated form of washing soda इसके साथ अगर आप पानी मिला दोगे न then it will become soda ठीके right ये washing soda बन जाएगा then it is enhydrous form right कि जिसके अंदर water के molecules present नहीं है hydrogen के molecules present नहीं है and this is known as soda ash ये soda ash कहलाता है अब यहाँ फर एक सबसे important चीज निकलती है that is carbon dioxide gas plus water अब यहाँ पर sodium hydrogen carbonic को heat करने के बाद जो carbon dioxide gas निकलती है इसका बहुत important use है ठीक है right ये पूरे के पूरे उस substance को aerated करने के काम में आता है plus हम ने जो हम जो cakes बनाते हैं cakes के अंदर उसको spongy बनाना plus उसके अंदर duff generate करना ठीक है ने वो फूला हुआ पंजो generate करना it is with the help of this carbon dioxide gas ठीक है जब sodium hydrogen carbonate को heat करते है ठीक है अभी इसको further uses के अंदर बहुत अच्छा से समझाऊँगा मैं एश एन्हाइड्रे सोडा एश भी बोल सकते हैं जिसको हम जिसके अंदर वाटर का मॉल्यक्यूल प्रेजेंट नहीं होता है या हाइड्रोजन का मॉल्यक्यूल प्रेजेंट नहीं होता plus carbon dioxide gas which is quite very important for other purposes ठीक है चलिए अब हम लोग move करते हैं uses के उपर सबसे पहले इसको as a anti-acid use किया जाता है which is a medicine to remove the acidity in summer ठीक है एक anti-acid की तरह use किया जाता है ठीक है नजब अमर पास इनों नहीं होता what mommy said खाना soda डालके पानी लेलो acidity remove हो जाएगे ठीक है baking powder अब आया यहां पर सारा काम यह baking powder बनाने के काम में आता है जिसको further use किया जाता है cakes और bread बनाने के काम में ठीक है अब बात आती है कि भाईया यहां पर baking powder और baking soda एक ही चीज़ है आलग अलग हम ऐसा कह सकते हैं कि जो baking powder है उसको baking soda ने बना baking soda को थोड़ा सा advanced level पर लेके जाओ baking powder बन जाएगा चीक है तो what is baking powder it is an advanced form of baking soda जब हम baking soda के साथ-साथ कुछ और चीज़े भी mix कर दिंगे edible acids को mix कर दिंगे तो जो चीज़ हमारे पास बनकर आएगी that is known as baking powder और baking powder का बहुत अच्छा यूज है चीक है डेखे baking powder is equal to baking soda plus mild पुछ soft हलका जो पुछ दीरे दीरे react करता है edible acid और basically हम लोग tartaric acid इसके अंदर डालते तो baking soda के अंदर tartaric acid डाला चीक है baking soda के अंदर tartaric acid डाला तो क्या बन गया हमारे पास baking powder बन गया ठीक है tartaric acid नाम याल रखना Emilian ठीक है tartaric जिसको बोलते हैं हम लोग राइट हम लोग बहुत सारी सीज़ों में इसको यूज करते हैं ठीक है बहुत अच्छा टेस्ट लेती है बहुत pleasant smell आपने डफ लिया ठीक है नॉर्मल अम लोगों ने ब्रैड ली जिसके अंदर बहुत वाटर प्रेजेंट है ठीक है ध्यान रखिएगा अगर वाटर प्रेजेंट नहीं है तो baking powder को यह action परफॉर्म नहीं कर सकता tartaric के साथ मिलकर हमें कुछ भी output नहीं मिलेगा single output भी नहीं मिलेगा वो हमारी ब्रैड ऐसे की ऐसी रहे जाए कि कोई डफ जन्रेट नहीं होगा कुछ भी नहीं होगा यानि कि इनके action परफॉर्म करने के लिए उसके अंदर वाटर का presence होना बहुत जादा जरूरी है जैसे उस वाटर के मॉलिक्यूर्स के साथ जाके रियक्ट करेगा जैसे उसने रियक्ट किया फटा फट से वो ब्रेकडाउन होगा और ब्रेकडाउन होके हम लोगों को कार्बन डियक्साइड गैस देगा जैसे वो ब्रेकडाउन होगा उसने कार्बन डियक्साइड गैस दी वहां से carbon dioxide gas बहुत तेजी से bubbles की form में निकलना start हुई और bubbles की form में निकलने के बाद जो pores presented bread के अंदर वो वहां जाके trap हो गई वहां जाके पकड में आ गई trap होने के पाद उसने धीरे धीरे duct generate करना start कर दिया तो इसका मतलब के यहां से जो carbon dioxide gas निकल रही थी यहां पे जो carbon dioxide gas निकल रही है उस bread के molecules के अंदर spaces के अंदर जाके trap होती है trap होने के बाद उस धीरे धीरे expand करती है तोड़ी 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 करके जिसकी वजह से उसके अंदर duct generate होता है जो full upon आता है bread का cake का of evolution of carbon dioxide gas during during the heat with sodium hydrogen carbonate और we can say baking powder ठीक है तो during the reaction of baking powder with water the carbon dioxide gas so presents generate a dust in bread and make it spongy ठीक है इसी लिए हम लोग क्या use करते है baking powder use करते है ठीक है चलिए reaction देखते है और फोड़ा सा deep में जाए गेर when baking powder reacts with water then sodium hydrogen carbonate ठीक है baking soda जो था reacts with tartric acid पानी होना ज़रूरी है to evolve carbon dioxide gas sodium hydrogen carbonate plus H plus ion aqua solution जो present है हाहा तो give sodium ion ठीक है सबसे पहले sodium hydrogen मिलेगा यहां से sodium चला गया hydrogen H2 दो बार H आया और एक oxygen इसका लिया plus carbon dioxide gas ठीक है तो यहां पर अब लोगों को बहुत large amount में carbon dioxide gas मिली जो duff generate करने के काम में आती है cakes और bread को बदा लेगे हम लोग सेरेख वा सेरेख बेकिंग soda यूज नहीं कर सकते अब बेकिंग soda अगर यूज करोगे अगर आपने सेरेख वा सेरेख बेकिंग soda यूज किया आपकी bread बनेगी cake बनेगा लेकिन वो एक hard होगा और उसके अंदर duff generate नहीं होगा वो spongy नहीं बनेगा और उसके अंदर कोई भी duff generate नहीं होगा दूसरी चीज पहला reason आगया कि हम सेरे बेकिंग soda ही क्यों नहीं यूज करते है क्योंकि वो duff generate नहीं कर सकता water के साथ मिलकर क्यों क्योंकि उसमें tartaric acid नहीं है जो उसके action को generate नहीं करता इतने अच्छे से दूसरी चीज कि वो hard रहेगा इस spongey नहीं होगा सबसे important तीसरी चीज कि जो बेकिंग soda है ये base है ठीक है और हमें पता है जितने भी base है उनका जो taste है वो थोड़ा सा खटा है खटाच से आती है इसी लिए अगर आप उस bread को खाओगे तो आपको कोई pleasant taste नहीं आएगा अच्छा taste नहीं आएगा थोड़ा सा खटाचपन लगेगा इसी चीज को धूर करने के लिए हम लोग baking soda के साथ tartaric acid भी use करते है जो उस base के action को neutralize कर देता है acid है यह base है base और acid मिले उसके action को neutralize किया neutralize किया तो salt जनरेट हुआ carbon dioxide gas जनरेट हुआ और water जनरेट हुआ अब output निकला तो जैसे हम लोगोंने tartaric acid भी साथ में लिया तो सबसे पहले उन दोनों के action का neutralization हुआ आपको taste बहुत अच्छा आने लग जाएगा दूसरी चीज carbon dioxide gas में लिए जिसने डव जनरेट करना start कर दिया तो इस तरीके से हम लोग baking powder को use करते है for the production of cakes or to generate dough and make a spongy creaks and bread ठीक है अब तीसरा तीसरा सबसे important use यह है कि जो baking soda है it is used as a fire extinguisher ठीक है fire extinguisher के काम में आता है आपको बुजाने के काम में आता है लेकिन कैसे हम जो fire extinguisher के जो इतने बड़े बड़े containers देखते है cylinders देखते है उसके अंदर sodium hydrogen carbonate plus sulfuric acid डलावा होता है ठीक है कौन कौन सी चीज़े डली हुई है दो चीज़े है sodium hydrogen carbonate plus sulfuric acid ठीक है जैसे ही आप sodium hydrogen carbonate और sulfuric acid को mix करेंगे वहाँ पर reaction होना चार्ट होगी और वहाँ पर एक बहुत large amount में carbon dioxide gas separate होगी ठीक है आपने जैसे उसके knob को press किया ठीक है सी गैस सी बाहर आती है जब उसके knob को press करते है ठीक है तो वो जो सीम निकलेगी उसके अंदर carbon dioxide gas होगी बहुत तेजी से बहुत large amount में generate होती है carbon dioxide gas whenever sodium hydrogen carbonate reacts with sulfuric acid ठीक है और बहुत high pressure से जाती है बहुत high pressure से जाती है तो यहाँ पर आग लग दिये यहाँ पर fire extinguisher आया यहाँ पर उसने एक layer generate कर दी carbon dioxide gas ने ठीक है high pressure के साथ आईए आग के चारों तरफ उसने layer generate कर दी जब उसने layer generate करी carbon dioxide gas है तो उस fire को surrounding से oxygen मिलना रुख गया वो सारी की सारी oxygen यहाँ पर आके रुख गया और जैसे उस fire को oxygen मिलना रुख गया तो अब वो fire और ज़ादा generate नहीं होगी और बुझ जाएगी क्यों? क्योंकि fire को लगने के लिए support करने के लिए oxygen का होना compulsory है अगर oxygen नहीं है तो आप नहीं लगी यह compulsory है तो इसका मतलग क्या हुआ carbon dioxide gas जो high pressure के उपर आ रही है large amount में आ रही है fire extinguisher cylinder से उसने उस fire की और oxygen की supply को cut कर दिया उसके चारों तरफ एक blanket बनाके उसको cover कर गे जैसे oxygen की supply कटी fire से fire automatically खतम हो चाहता तो इस तरीके से हम लोग sodium hydrogen carbonate को बहुत सारी चीजों में यूज करते है sodium hydrogen carbonate का bleaching तो यह हो क्या अब हम लोगों का क्या baking soda खतम अब इसके बाद हम लोग चलते है washing soda के उपर जिसके अंदर हम लोगों को same reaction same preparation पढ़नी है थोड़ा सा हम उसमें पानी आड़ करेंगे और देखेंगे कि क्या एक नया substance बनता है जब हम लोग sodium hydrogen carbonate को heat करते है sodium carbonate मिलता है plus उसके अंदर water के कुछ crystal molecules आड़ करते है तो अब चलते हम लोग किसके उपर क्या देखते है washing soda को यूज है हम लोग उसको किस तरीके से जानते है कि हम जो कपड़े बनाने में जो साबून यूज करते है जो रिटर्जिंट यूज करते है that is what washing soda उसी washing soda की preparation हम लोग बढ़ रहे है हमें बता है कि wild color के बहुत छोटे छोटे सोटे से powder like substance होता है पहली जीज ठीक है water में dissolve हो जाता है ज्राग बनाता है ठीक है और ये एक ऐसा कार्बोनेट है ठीक है बहुत कम ऐसे कार्बोनेट मिलेंगे जो की water के अंदर soluble होते है तो it is one of the it is one among the carbonates which are soluble in water ठीक है चलिए अब हम लोग washing soda की सबसे पहले chemical names और उसकी preparation देखते है ठीक है सबसे पहले जो chemical name है washing soda का that is sodium carbonate deca hydrate ठीक है sodium Na carbonate CO3 deca means 10 hydrate means water यानि की ये जो washing soda है इसके अंदर 10 molecules of water crystals present होते कितने molecules 10 molecules of water crystals right okay देखे इसका जो chemical formula है that is Na2CO3 dot 10H2O dot का मतलग this is multiplication बोल सकते हो कुछ भी समझ सकते हो लेकिन इसके साथ 10 molecules of water of crystallization ठीक है crystal bombs में वो present होते है किसके साथ इसके Na2CO3 के साथ अगर Na2CO3 के साथ 10H2O present नहीं हो तो इसका नाम हम लोगोंने last reaction के रता देखा था which is also known as N-hydrous sodium carbonate और soda ash यानी कि यहां तक का preparation का काम बिल्कुल सेम है उसके बाद हम लोग इसमें 10 molecules of water of crystallization add कर देते ठीक है राइट इस sodium carbonate does not contain any water of crystallization is called N-hydrous sodium carbonate और also known as soda ash ठीक है इसकी preparation same वही preparation है सबसे पहले हम लोग cold and concentrated brine solution लेंगे N-A-C-L का उसके साथ में ammonia plus water ठीक है चलिए हम लोगों ने लिया N-A-C-L plus NH3 ammonia plus water plus carbon dioxide हम लोगों को जो मिला that is sodium hydrogen carbonate ठीक है जिसको अभी हम लोग पढ़के आए है baking soda ठीक है plus ammonium chloride NH4Cl ठीक है यहां पर जो NH4 NaHCO3 sodium hydrogen carbonate बना है this is slightly soluble in water तो इसको इसी ले हम लोग precipitate out कर लेते हैं वहां से solid form को बहार निकाल लेते हैं अब जो solid form filtrate होके बहार निकाली है उसको heat up किया जाता है dry up किया जाता है उसमें से सारे के सारे पानी के molecules निकाले जाते हैं तो 2 NaHCO3 इसको heat किया हमें मिला sodium carbonate Na2CO3 plus carbon dioxide plus H2O यहां तक हम लोगों को चीज अल्रेडी मिल चुकी थी हम लोगों ने baking soda के अंदर इसकी preparation देख दी थी अब हम लोग क्या करेंगे कि यहां पर हमें Na2CO3 मिल जया यह dot 10H2O बाकि है यानि कि इसके अंदर मुझे 10 molecules of water add करने हैं तो देखे Na2CO3 plus 10H2O उसको वापस से जी crystallize किया और हम लोगों को मिला Na2CO3 dot 10H2O जब भी dot use होगा that is water present in crystal form यहां पर water of crystallization present है इसका नाम होगे है sodium carbonate deca hydrate which is also known as washing soda चीक है चलिए अब हम इसके uses देखे सबसे बेले properties then uses properties के अंदर transferring crystalline solid होता है number one second water के अंदर soluble होता है और जैसे हम इसको water के अंदर डालेंगे it will turn to an alkaline solution it means it turns little more to blue color चीक है next इसकी सबसे important property है कि cleansing property को show करता है मतलब ऐसा detergent use किया जाता है या फिर हम किसी भी कपड़ों को साफ करने के काम में लेते हैं because it can remove dirt and grease from the clothes यह उसको जाके पकड़ लेगा ठीक है और पकड़ने के बाद वहाँ से पानी के साथ उसका जो action होता है वो cleansing action होता है ठीक है right now use this सबसे पहला same use cleaning करने के काम में आता है second water के अंदर जो permanent hardness है carbon की carbonates की form में और magnesium की form में उसको remove करने के काम में आता है और hard water को soft water में convert करने के वी काम में आता है next it is used in the manufacture of glass soap, paper and कुछ sodium के compound बनाने के काम में भी आता है जिसको हम लोग बोलतें है borax borax के बारे में हम थोड़ा सा detail में पढ़ेंगे in metals and non metals में हम लोग borax को पढ़ेंगे but अभी के लिए हम लोगों को याद रखना है कि जो washing soda है इसकी ये जो है ये glass की manufacturing soap की manufacturing paper और कुछ sodium के compound बनाने के काम में भी आता है ठीक है so friends ये हुए हम लोगों के total 3 salts पहला salt हमने जो पढ़ा that is common salt उसके preparation पढ़ चुक है second one is baking soda baking powder पढ़ चुक है and the third one is washing soda ठीक है तीनों बिल्कुल सेम procedure पे चल रहे थे NACL NACL से sodium hydrogen carbonate बनाया और हम sodium hydrogen carbonate से sodium carbonate decahydrate बनाया तो तीनों का एक सार जैसी preparation थी इसलिए हमने ये तीनों बिल्कुल एक सार पढ़े हैं next video के अंदर हम लोग पढ़ेंगे किसको bleaching powder sodium hydroxide which is also known as plastic soda and the last one जो के हम लोगों का अबला that is plaster of fats right I hope you friends आपको अमारी ये वीडियो पसंद आई होगी आप like कर सकते हैं subscribe कर सकते हैं and keep on sharing let us call